Welcome to Simply Laxmi's Life.
Hey guys, good morning. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ कि मेरे सारे फ्रेंड बहुत अच्छे हैं, हम भी बहुत अच्छे हैं। दोस्तों आज मैं करने वाली हूँ लिविंग रूम में कुछ चेंजेस। एक्चुअली मैं ना कुछ दिन पहले ये करने वाली थी, बट uh, uh, क्या होता है ना, कुछ कुछ काम ऐसा रहता है कि आपको टाइम नहीं मिलता है, तो मैंने सोचा चलो ये काम तो मैं बाद में भी कर सकती हूँ। सो, अभी मैंने सोचा कि आज Bengali new year already start हो चुका है, तो क्यों ना लिविंग रूम को मैं एक नया लुक दूँ। और काफ़ी दिनों से ना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा था, जो कॉर्नर का जहाँ पे हम लोगों ने भगवान जी की फ़ोटो लगाए हैं वहाँ पे ना पूजा करने में थोड़ी सी मुश्किल हो रही थी। तो इसीलिए मैं सोच रही हूँ कि जो सोफ़ा है, तो डबल सीटर सोफ़ा है, उसको हम लोग वहाँ से हटाएंगे। सो चलिए एक एक करके करते हैं। और इसमें मैं अतनु का हेल्प लेने वाली हूँ, क्योंकि आज संडे है तो अतनु की छुट्टी है। मैंने सोचा आज ही के दिन मतलब परफेक्ट रहेगा कि पूरा दिन मैं अतनु का हेल्प ले सकती हूँ, छोटे मोटे जो काम है, जो हैवी चीज़ें हैं वो सब हटाने के लिए। सो, आप यहाँ पे देख रहे हो कितना ज़्यादा गंदा हो गया था। एक्चुअली चेस्ट ऑफ ड्रॉअर इतना हेवी है ना कि उसको मूव करके क्लीन करना पॉसिबल नहीं होता है। और अतनु का हेल्प मिल गया तो आराम से मैं उसको मूव कर पाई, अदरवाइज़ मैं खुद करने जाती तो अंदर का पूरा सामान मुझे निकल के फिर करना पड़ता। सो थोड़ा सा इजी हो गया मेरे लिए इसको मूव करना। और जो टू सीटर सोफ़ा है उसको हम लोगों ने उस चेस्ट ऑफ ड्रॉअर की जगह पे रख दिया है। उस जगह को मैंने अच्छे से झाड़ू पोछा कर लिया है, मॉपिंग भी कर दिया है, क्योंकि जो गंदा हो गया था ना वो एकदम चिपक गया था। तो वही हम लोग देख रहे हैं कि फाइनली लुक जो है वो कैसा लग रहा है। और जब भी मैं मेकओवर करती हूँ, जब भी मैं थोड़ा बहुत चेंजेस करती हूँ अपनी लिविंग रूम का या घर की किसी भी जगह की, तो मैं एक बात हमेशा कहती हूँ कि थोड़ा सा अगर आप चेंज करेंगे ना सामान को इधर से उधर, तो आपका जो घर है, जो रूम है, वो अलग ही एक नया लुक देगा और बहुत अच्छा फ्रेश फील करवाएगा आपको। सो फाइनली हमारी चेंजेस कंप्लीट हो गई है। आप देख सकते हो मुझे ना सामने थोड़ा सा जगह भी मिल गया है कि मैं खड़ी रह के पूजा कर सकूँ। और मैंने ना कर्टन को चेंज किया है, इस बार मैंने फुल्ली वाइट कर्टन डाला है, साथ में नेट कर्टन भी डाला है। सो वाइट वाला जो कर्टन है वो मैंने ऑनलाइन लिया था, इसका लिंक मेरे पास है, अगर आपको चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप वहाँ से ले सकते हो। और हाँ, ये जो कुशन कवर आप देख रहे हो ना, ये मेरे पास ऑलरेडी था, ये मैंने होम सेंटर से लिया था। सो मैं ट्राई कर रही हूँ, अगर मेरा जो सोफ़ा है उसके पीछे वाले जो कुशन है उसमें अगर आ जाता है तो एक अलग ही लुक आ जाएगा सोफ़े का। सो बस ये थोड़ा सा छोटा हो रहा है बट मैं मैनेज करने की कोशिश कर रही हूँ ताकि मैं इसको मैनेज करके यहाँ पे लगा पाऊँ। और फाइनली लगाने के बाद ना एक अलग ही मतलब लुक क्रिएट हो रहा है। आ, मैं बाद में बाई करूँगी बट अभी मेरे लिए पॉसिबल नहीं हो रहा है कि अभी मैं मार्केट जाऊँ और ख़रीद के लेके आऊँ। बट हाँ रिसेंटली मैं इसको चेंज कर दूँगी और मेरे पास छः कुशन कवर थे तो एक एक्स्ट्रा था तो मैंने इसके ऊपर डाल दिया है और यहाँ पे कुछ इस तरह से मैंने डेकोरेशन किया है। और चेस्ट ऑफ के पास मैंने ये वाला आर्टिफिशियल प्लांट रख दिया है जो मैंने वेस्ट साइड से लिया था, ये मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। और चेस्ट ऑफ के ऊपर मैंने एक कलरफुल रनर डाला है। ये एक्चुअली पीछे वाइट बैकग्राउंड के साथ बहुत अच्छा जा रहा है। सो, कुछ इस तरह से मैंने इस जगह को डेकोरेट किया है। पहले से ही जो सोफीज़ वगैरह है वो मेरे पास था। और इस जगह को ना मतलब कलरफुल रनर के साथ मुझे लग रहा है कि ज़्यादा मैच कर रहा है पीछे का बैकग्राउंड भी। सो फाइनली ये जगह का लुक क्रिएट हो गया है और अभी मैं जो सेंटर टेबल है उसको क्लीन करूँगी और ये वाला जो सिंगल सीटर चेयर है ना सोफ़ा है ये भी हम लोग हॉल पे ही रख रहे हैं। एक्चुअली इसको ना मैं बेडरूम पे भी रख सकती हूँ क्योंकि अभी बेडरूम पे अतनु का जो चेयर था वो तो नहीं है। सो यहाँ पे हॉल पे ना मुझे लग रहा है स्पेस जो है बहुत ज़्यादा लग रहा है। आप लोगों का क्या ख्याल है? अतनु ने मुझे स्ट्रिक्टली मना कर दिया था कि कोई भी कारपेट मत डालो अभी समर के टाइम पे, तो मैंने नीचे कोई भी कारपेट नहीं डाला है। बहुत ही सिंपल सा एक डेकोरेशन किया है। कैसा लगा आप लोगों को ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा। और अभी मैं आ गई हूँ ब्रेकफास्ट के लिए चना दाल का वड़ा प्रिपरेशन करने के लिए। सो, मैंने चने दाल को ना एक दिन पहले भिगो दिया था। नॉर्मली मैं बेसन से ही बनाती हूँ बट ये मैंने भिगो के रखा था तो मैंने सोचा इससे ही मैं पकोड़े बना देती हूँ। तो इसमें मैंने ग्रीन चिली डाला है और सॉल्ट डाला है। अभी मैं इसको पीस लूँगी। सो, इसका टेस्ट ना बहुत अच्छा आता है। मतलब नॉर्मली बेसन से आप जो पकौड़े बनाते हो ना उससे ज़्यादा टेस्टी लगता है। मुझे तो ऐसा ही फील होता है। उसके साथ मैंने ऑनियन मिक्स कर दिया है। अभी जस्ट इसको सेलो फ्राई कर लूँगी, बस ये रेडी हो जाएगा। और हम लोग आज ब्रेकफास्ट में ना यही लेने वाले हैं। ये है हमारा आज का ब्रेकफास्ट। ये आ, वही वड़ा, चना दाल का वड़ा, और ये ये है पांता भात।
चना दाल का बड़ा। हम्म।
ये एक्चुअली फ्रिज में रखा हुआ था, वाटर वाटर भात तो फ्रिज में रखा हुआ था
वाटर भात ये कृति का
Water rice.
Water rice.
water rice
So Kriti बोलती थी वाटर भातू बचपन में। सो, ये है हमारा आज का जबरदस्त ब्रेकफास्ट है ना, गर्मी में।
सुपर वाला ब्रेकफास्ट एकदम गर्मी का एकदम परफेक्ट ब्रेकफास्ट जिसको बोलते हैं।
हाँ परफेक्ट। और इसमें कृति और हम दोनों खाने वाले हैं। आ जाओ। गुड आफ्टरनून। सो अभी बैठे हैं यहाँ पे बालकनी पे, हम सभी थे तो यहाँ पे ना इस टाइम आना बहुत अच्छा लगता है। अभी देखो हवा भी चल रही है। तो पूरे दिन जो एक धूप रहता है, ये इस टाइम पे ना पूरा वेदर धीरे धीरे चेंज हो जाता है। तो हम लोग बहुत टाइम के लिए यहाँ पे बैठते हैं इस बालकनी पे, बहुत अच्छा लगता है इस टाइम बैठना। और ना मैं इतना ज़्यादा थक गई थी, सुबह हम लोग वो सब करके इतना ज़्यादा थक गए थे और ब्रेकफास्ट भी इतना हैवी कर लिया था। वो एक्चुअली जो पांताभात जिसको हम लोग बोलते हैं ना, वो खाने के बाद ना एकदम नींद जैसा लगता है और वो बहुत ज़्यादा हैवी हो गया था हमारा। तो लंच हम लोगों ने स्किप कर लिया था, तो कुछ भी शूट नहीं किया। बस ये था हमारा आज का दिन। और अभी कृति के साथ खेलने के लिए कृति का छोटा सा भाई आया हुआ है। तो शाम को ना वो दोनों खेल रहे हैं। और अभी होता है ना कि घर में समर वेकेशन के टाइम वो अकेली रहती है, तो जब आ, मतलब सुबू, इसका नाम सीबोहम है, तो प्यार से हम लोग सुबू बोलते हैं, तो वही कृति को भी बहुत अच्छा लगा। गेस हू? ও আচ্ছা, তুমি গেসু খেলছো?
ঠিক আছে আমরা লুডো খেলবো এবার।
আমি লুডো খেলবো না।
হ্যাঁ তাহলে কি খেলবে?
অন্য কিছু যেমনি সব রাউন্ডে বল যাচ্ছে না ওইটা খেলবো।
চাইনিজ।
সব রাউন্ডে হ্যাঁ চাইনিজ চেকারটা খেলতে পারিস তো, ওটা বার কর। তুমি খেলতে জানো ওটা?
হ্যাঁ?
আচ্ছা শিখিয়ে দেবে আমাকে একটু। হ্যাঁ সবাই বলবে যে কিউট বাচ্চাটা কে?
Who is this handsome boy?
Who is this handsome boy? একটা সান আছে যেটা স্মাইল করছে।
হ্যাঁ।
ও।
हे सो अभी मैं आ गई हूँ किचन में और आज बन रहा है कृति का फेवरेट पालक पनीर। पालक पनीर की रेसिपी मेरे चैनल पे ऑलरेडी है, मैंने बहुत बार शेयर किया है और बहुत ही सिंपल तरीके से बना रही हूँ। और आज ना मैं बहुत ही ज़्यादा मलाई नहीं ऐड करूँगी, बहुत ही कम करूँगी क्योंकि अभी गर्मी का मौसम है ना, तो इसीलिए। सो अभी मैं इसको ढक के मसाले को अच्छी तरह से पका लूँगी। उसके बाद पालक को मैंने सुबह ही बॉयल करके रख दिया था, तो उसको पीस के डाल दूँगी। तो चलिए दोस्तों, आज का व्लॉग मैं पे एंड कर रही हूँ और आज का ये व्लॉग आप लोगों को कैसा लगा ज़रूर बताइएगा और थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। और मेरा living room का नया लुक आप लोगों को कैसा लगा वो भी कमेंट करके मुझे बताइएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए bye bye, take care and be safe.